हेलो दोस्तों, मैं LALITA DAHIYA StudyIQ IAS Hindi पे आप सबका स्वागत है। दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है आपके पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से और उस न्यूज़ को जानना ज़रूरी है। बंजारे और Hakku Patra, ध्यान रखिएगा बंजारा जनजाति चर्चा में आई है, इस जनजाति के बारे में हम जानेंगे और साथ में Hakku Patra क्या होते हैं ये जानेंगे। ध्यान रखना ये न्यूज़ अपने आप में इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि अभी हाल ही में हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा कर्नाटक में खाना बदोश अनुसूचित जाति समूह, ध्यान रखिएगा ये अनुसूचित जाति समूह है खाना बदोश कर्नाटक का, जिसे बंजारा बोलते हैं इस जाति समूह को बेसिकली, या लंबानी समुदाय के नाम से भी जाना जाता है। इस बंजारा समुदाय के पांच परिवारों को प्रधानमंत्री जी ने प्रतीकात्मक रूप से हक्कू पत्र प्रदान किए हैं। तो आपसे पीटी में पूछ सकता है हक्कू पत्र क्या है, है ना? तो हक्कू पत्र नीचे चार ऑप्शन दे देगा, तो आपको पता होना चाहिए कि हक्कू पत्र भूमि शीर्षक विलेख होते हैं, यानी लंबे समय से जो जातियां किसी भूमि पे रहती आई हैं उस भूमि के स्वामित्व वाले पत्र को ही बेसिकली हक्कू पत्र का नाम दिया जाता है। आप इसको समझ सकते हैं जैसे हक पत्र समझ सकते हैं कि भाई हक है हमारा, हम काफी लंबे समय से इस क्षेत्र पे रहते आ रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अब यदि हम बंजारों के बारे में बात करें तो बंजारे कर्नाटक में एक प्रमुख अनुसूचित जाति उपसमूह है। ध्यान रखना कर्नाटक में अनुसूचित जाति है, हालांकि उन्हें जीवन जीने के संदर्भ में एक आदिवासी समूह माना जाता है। यदि उनके जीवन जीने को देखें तो एक आदिवासी समूह माना जाता है। अनुसूचित जाति और जनजाति मिलकर यदि हम कर्नाटक की बात करें तो आबादी का लगभग चौबीस परसेंट है वहां पे, ठीक है। बंजारा एक ऐतिहासिक रूप से खाना बदोश व्यापारिक जनजाति है। क्या है ये? खाना बदोश व्यापारिक जाति है, यानी एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह ये घूमते रहते हैं, भ्रमण करते रहते हैं। आपने भी अपने, यदि आप पंजाब, हरियाणा, राजस्थान इत्यादि क्षेत्रों से भी हैं, वहां पे भी आपको ये जाति दिखेगी खाना बदोश जाति के तौर पे। एक जगह स्थायी तौर पे नहीं रहते हैं ये, है ना, तो एक जगह से दूसरी जगह पे घूमते रहते हैं। इसकी उत्पत्ति ना राजस्थान के मेवाड़ क्षेत्र में हुई थी। बेसिकली ये राजस्थान की पॉपुलर जाति है, ध्यान रखिएगा, राजस्थान में भी ये जाति पाई जाती है। इनके यदि नृत्यों की बात करें, कला की बात करें तो आपको ध्यान रखना है अग्नि नृत्य, घूमर नृत्य और चरी नृत्य बंजारों के पारंपरिक नृत्य रूप है। ये तीनों नृत्य याद रखने हैं। इन तीनों नृत्यों का संबंध किससे है? बंजारों से है, ठीक है जी। बंजारों में गायकों का एक बहन समुदाय है, इस समुदाय को दधी या गजुगोनिया के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखना, गायकों का भी एक समूह है दधी या गजुगोनिया। पारंपरिक रूप से सारंगी की संगत में गीत गाते हुए ये गांव-गांव जाते हैं। तो आपको बंजारों के बारे में थोड़ा नॉलेज होना चाहिए। कर्नाटक में अनुसूचित जाति है, राजस्थान में भी ये पाई जाती है। इनके नृत्य कौन से हैं, इनके गायन गायन को किस नाम से जाना जाता है, यह आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। यदि हम ओवरऑल बात करें तो बंजारा समुदाय को आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में और ओडिशा राज्य में अनुसूचित जनजाति के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। इन राज्यों में ये अनुसूचित जनजाति के रूप में बेसिकली सूचीबद्ध हैं। यदि हम छत्तीसगढ़, गुजरात, हरियाणा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र इत्यादि की बात करें तो वहां पे ये अन्य पिछड़ा वर्ग के रूप में सूचीबद्ध है, राजस्थान में भी। यदि कर्नाटक, दिल्ली और पंजाब में हम देखें तो ये अनुसूचित जाति के रूप में सूचीबद्ध है, यानी एक जाति बंजारा अलग अलग राज्यों में अलग अलग स्वरूपों में सूचीबद्ध है, कहीं पे अनुसूचित जाति के रूप में, कहीं पे जनजाति के रूप में, कहीं अन्य पिछड़ा वर्ग के रूप में। ठीक है, तो बंजारे इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए। इसके साथ ही Hakku Patra या शीर्ष विलेख पत्र क्या होते हैं, तो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं। ये एक शीर्षक विलेख होगा, ये संपत्ति के स्वामित्व का दस्तावेज है, मतलब सर्टिफिकेट है कि भाई जिस भूमि पे, जिस संपत्ति पे आप रहते आ रहे हो, ये संपत्ति आपके स्वामित्व के अधीन है, ये एक दस्तावेज है इसका। और दस्तावेज का वाहक ही भूमि का मालिक होगा, यानी जिसके नाम से ये दस्तावेज जारी किया जाएगा वही उस भूमि का मालिक है। यदि दस्तावेज, यानी खुद सोचिए ना, यदि किसी भूमि का किसी को मालिक बना दिया जाए, पर्टिकुलर उसको दस्तावेज दे दिए जाएं, तो उक्त दस्तावेज के आधार पर वो बैंक से ऋण ले सकता है, मतलब बैंक से ऋण लेना सक्षम हो जाएगा। उस जमीन को खरीदने और बेचने में भी वो सक्षम हो जाएंगे, जिसके लिए सरकार द्वारा टाइटल डीड दी गई है। इसको ध्यान रखने की कोई जरूरत नहीं है, हमने ये ध्यान रखना है भाई ये हक्कू पत्र क्या है, किसको दिए गए हैं। बंजारों की पूरी हिस्ट्री आप लोगों ने देख ली कि कहाँ पे किस किस रूप में वो सूचीबद्ध हैं, तो विशेष तौर पे ये जानना है आपको, क्योंकि पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो, समझ में आया हो, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और जितना शेयर कर सकते हैं उतना शेयर कीजिए। इस तरीके के मुद्दों को जानने के लिए मुझसे जुड़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।